शब्द अंग्रेजी में है जिसकी हम अर्थ Hindi में भी बताएंगे आपको। तो पहले जो अंग्रेजी में लिखी हुई है उसको हम पढ़ के सुनाते हैं। This video is inspired by real videos of famous digital news channels. We have created an imaginary content which is based on viral videos. Our only motive to give you knowledge and information about viral videos in an imaginary way. Don't take it seriously. अर्थात यह वीडियो प्रसिद्ध डिजिटल न्यूज चैनलों के वास्तविक वीडियो से प्रेरित है। हमने एक काल्पनिक सामग्री बनाई है जो वायरल वीडियो पर आधारित है। हमारा एकमात्र मकसद आपको काल्पनिक तरीके से वायरल वीडियो के बारे में ज्ञान और जानकारी देना है। इसे गंभीरता से ना लें। आगे Hindi में लिखते हैं, ये वीडियो एंटरटेनमेंट के लिए बनाया गया है, दिल पे ना लें। और जिस मशहूर डिजिटल चैनल का जिक्र किया है उसमें इसका सच तक भी आता है।
आप देख रहे हैं WeeHours News, एक नजर सच्चाई की ओर।
हम बात करते हैं मनीष कश्यप की फेक ट्वीट की। वो फेक ट्वीट जिसके कारण आज उसके पीछे बिहार पुलिस के साथ साथ तमिलनाडु पुलिस भी पड़ी हुई है। साथ ही ट्विटर ने माना कि जो कंटेंट ये शेयर कर रहे हैं वो भ्रामक है और उन्होंने इसकी ट्विटर अकाउंट को सस्पेंड कर दिया। दरअसल मनीष कश्यप का ट्विटर अकाउंट उसकी गलती से सस्पेंड हुआ है। इसके अंदर इतना घमंड भरा हुआ है और ओवर कॉन्फिडेंस में है कि संवेदनशील मामले में भी ट्वीट से पहले पोस्ट की क्रॉस चेकिंग करना तक मुनासिब नहीं समझता है। अगर करता तो आज उसे ये दिन देखने को नहीं मिलता। पहले जरा ट्वीट में किए गए आखिरी के कुछ लाइन को समझिए, फिर बताएंगे कि इसने कहां गलती कर दी है। लिखते हैं, एक और बात बोलूं तेजस्वी यादव जी, शायद भाषण में झूठ बोलते बोलते आप लोगों को झूठ सुनने का आदत हो गया होगा, इसलिए मनीष कश्यप का सच आप लोगों को झूठ लगा। मैं बिहार के मजदूर और गरीबों के बारे में झूठ नहीं फैलाता हूं, बल्कि उनका सच्चाई दिखाता हूं और उस सच को आप लोग देखना नहीं चाहते। इन आखिरी कुछ लाइनों के साथ बिहार के डिजिटल मीडिया के पत्रकार मनीष कश्यप कुछ फोटो भी अटैच किया और ट्वीट को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को टैग करते हुए शेयर कर दिया। इस ट्वीट के बाद प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री किसी ने भी इसका जवाब तो देना मुनासिब नहीं समझा, क्योंकि इस बार भी इस व्यक्ति ने गंद ही फैलाया। जिन तस्वीरों और वीडियो को सच समझकर तेजस्वी यादव को कोस रहे थे, दरअसल वे सारी तस्वीरें एवं वीडियो फेक है, यानी गलत है। उस वीडियो का तमिलनाडु की कथित घटना से कोई लेना देना नहीं है। अब आप सोच रहे होंगे कि अगर ये गलत है तो सिर और नाक में बैंडेड क्यों लगी है, तो आपको बता दूं कि ये वीडियो दरअसल स्क्रिप्टेड है, एक नाटक है। वो कैसे, आपको हम वीडियो के नीचे दर्शाए डिस्क्रिप्शन में लिखे शब्दों को पढ़कर सुनाते हैं।
शब्द अंग्रेजी में है जिसकी हम अर्थ हिंदी में भी बताएंगे आपको। तो पहले जो अंग्रेजी में लिखी हुई है उसको हम पढ़ के सुनाते हैं। This video is inspired by real videos of famous digital news channels. We have created an imaginary content which is based on viral videos. Our only motive to give you knowledge and information about viral videos in an imaginary way. Don't take it seriously. अर्थात यह वीडियो प्रसिद्ध डिजिटल न्यूज चैनलों के वास्तविक वीडियो से प्रेरित है। हमने एक काल्पनिक सामग्री बनाई है जो वायरल वीडियो पर आधारित है। हमारा एकमात्र मकसद आपको काल्पनिक तरीके से वायरल वीडियो के बारे में ज्ञान और जानकारी देना है। इसे गंभीरता से ना लें। आगे हिंदी में लिखते हैं, ये वीडियो एंटरटेनमेंट के लिए बनाया गया है, दिल पे ना लें। और जिस मशहूर डिजिटल चैनल का जिक्र किया है उसमें इसका सच तक भी आता है। अब आप सोच रहे होंगे कि वीडियो में डिस्क्लेमर ट्वीट के बाद तो नहीं लगाया गया, तो जरा ठहरिए। ये वीडियो चैनल पर 6 मार्च को डाली गई है और साथ ही डिस्क्लेमर भी वीडियो के साथ ही शेयर किया गया है। अगर ये वीडियो एंटरटेनमेंट के उद्देश्य से नहीं बनाया गया होता तो सिर और नाक में लगी बैंडेड को यूट्यूब बैन कर देता, एज रिस्ट्रिक्शंस कर सकता था या फिर उसे धुंधला कर देता, क्योंकि ये कम्युनिटी गाइडलाइंस के खिलाफ है। और मनीष कश्यप ने इस वीडियो को 8 मार्च को ट्विटर पर शेयर किया। इतना ही नहीं, अगले दिन 9 मार्च को वीडियो का फोटो फिर से पोस्ट करते हुए डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव पर तंज कसा। दरअसल ये व्यक्ति कुछ अंधभक्त फॉलोअर्स, यानी ऐसे फॉलोअर्स जो सच और झूठ को जाने बिना किसी के दीवाने हो जाते हैं, द्वारा जरूरत से ज़्यादा प्यार मिलने के कारण इतना बौखला गए हैं कि इस तरह के संवेदनशील मामले पर भी एक बार के लिए वीडियो की सत्यता का ख्याल तक नहीं रखता है। और साथ ही कहते हैं कि कोई हमें दबा नहीं सकता क्योंकि हम सच बोलते हैं। अरे भाई, मुंह से सच शब्द बोल लेने से सच उस वक्त तक सच समझा नहीं जाता है जब तक कि उसका कोई प्रमाण सामने नहीं दिख जाता है। और ये सबूत चीख चीख कर कह रहा है कि मनीष कश्यप झूठ बोल रहा है। इसके बाद मनीष कश्यप ने अपने ट्वीट को डिलीट कर दिया। अगर वे सही थे तो अपने ट्वीट को डिलीट क्यों किया है? जाहिर है कि मनीष कश्यप फेक न्यूज़ फैला रहे थे। बहरहाल ट्विटर ने उसके इस फेक कंटेंट से भरी पोस्ट को देखते हुए अकाउंट को सस्पेंड कर दिया। हालांकि इस फेक कंटेंट के मामले में बिहार पुलिस ने 3 व्यक्तियों को गिरफ्तार कर लिया है, बाकी की तलाश अब भी जारी है। वहीं इसे लेकर बिहार एडिशनल डीजीपी ने प्रेस वार्ता कर इसकी जानकारी मीडिया के साथ साझा की है।
बाकी इसे लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि बाकी लोगों तक जानकारी पहुंच पाए। आप देख रहे थे WeeHours News. हम चाहेंगे कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, साथ ही वीडियो को दूसरे लोगों तक पहुंचाएं और अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें।
हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें ताकि हर अपडेट्स आप तक पहुंचती रहे।